नमस्कार दोस्तों, welcome back to AKRITI. आज मैं एक ऐसे प्लांट के बारे में बात करूँगी जो आपको घर में रखना ही चाहिए, क्योंकि ये प्लांट बहुत ही अच्छा एयर प्यूरीफायर है और ये बहुत ही इजी टू ग्रो, बहुत ही हार्डी प्लांट है और बहुत ही अच्छा डेवलप होता है। तो इस वीडियो में मैं इस प्लांट के कैसे केयर करती हूँ, कहाँ प्लेस करती हूँ, सब जानकारी दूँगी, तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। ये प्लांट जो है बहुत ही वैरायटी में अवेलेबल है मार्केट में, तो आप कोई भी शेड आप ला सकते हैं। ये बहुत ही इजीली अवेलेबल है, जो ये शेड मेरे पास है, बहुत ही इजी टू ग्रो है, lowmaintanplant है और इसकी केयर ज़्यादा नहीं करनी पड़ती है। इस प्लांट को कई नाम से जाना जाता है, जैसे वाइट बटरफ्लाई, अमेरिकन एवरग्रीन, लेकिन इंडिया में ये सिंगोनियम के नाम से फेमस है। इस प्लांट की सबसे खास बात यह है कि आप इसे इंडोर और आउटडोर दोनों में प्लेस कर सकते हैं। ये बहुत ही इजीली अडॉप्ट कर जाते हैं, बहुत कंडीशन में ये अच्छा ग्रो होता है। अगर आप इस प्लांट के लाइट शेड चाहते हैं तो आप इंडोर रखिए, और अगर आप डार्क शेड चाहते हैं तो आउटडोर प्लेस कर सकते हैं, जहां दो से तीन घंटे के लिए इसे डायरेक्ट या इनडायरेक्ट सनलाइट मिल सके। अगर आप इसे इंडोर प्लेस करेंगे तो इसका जो पार्ट है वो लंबा बढ़ते जाएगा, और अगर आउटडोर प्लेस करेंगे तो ये बुशी होगा। इसकी ये सबसे खासियत है। सॉइल की बात करें तो ये बहुत ही इजी, कोई भी तरह का सॉइल में, गार्डन सॉइल में इजीली डेवलप हो जाता है। इसमें कोई अगर कंपोस्ट भी नहीं डालेंगे तो भी ये बहुत ही अच्छा चलता है। बट थोड़ा महीने में या छः महीने में एक बार गोबर खाद आप डाल सकते हैं, या लिक्विड, अ, होममेड fertilizer मैं जो बनाती हूँ वो मैं डालती हूँ। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे, दे दूँगी, वहाँ से आप देख सकते हैं। अब पानी देने की बात आए तो बस इसकी मिट्टी को मॉइस्ट रखिए और इसकी ड्रेनेज अच्छी होनी चाहिए। अगर ड्रेनेज अच्छी नहीं होगी तो रूट रॉट का प्रॉब्लम हो जाएगा। इस प्लांट को मैंने तीन तरीके से लगाया है, एक हैंगिंग के रूप में, दूसरा मैंने पॉट में लगाया है जिसे बुशी शेप मैंने दिया है, और तीसरा मैंने इसकी बेल लताएँ जैसी मैंने बनाए। तीनों मैं इसमें इस वीडियो में दिखाऊंगी। अगर आप हैंगिंग इसे लगाएंगे तो भी बहुत खूबसूरत लगता है, पूरे ऊपर से गिरता हुआ जो इसकी पत्तियां हैं बहुत खूबसूरत दिखते हैं। और अगर आप पॉट में लगाएंगे तो इसकी जब ऊपर से ब्रांचेस बढ़ने लगेंगे तो आप क्या कीजिए, उसकी कटिंग प्रूनिंग कर दीजिए, जिससे वो बेल का रूप ना ले। जैसे ही ऊपर बढ़ने लगे आप उसकी जब कटिंग कर देंगे तो वो नीचे ही रहेगा और बुशी बनते जाएगा। तो इस तरह से आप अपने प्लांट को बुशी या हैंगिंग रूप दे सकते हैं। और अब अगर आप चाहें तो बेल के रूप में आप इसको, अम, ग्रिल पे या कि अपने बालकनी के ग्रिल पे डेकोरेट कर सकते हैं। ये बहुत ही हार्डी प्लांट है, बहुत ही इजीली डेवलप हो जाता है।
या फिर आप चाहें तो पॉट में जैसे मनी प्लांट को हम रोल करते हैं मॉस स्टिक में, उस तरीके से भी आप इसको लगा सकते हैं। आपकी जैसी चॉइस है वैसा रख सकते हैं, हैंगिंग में या पॉट में या बेल के रूप में, किसी भी तरह से ये बहुत ही ईजिली चल जाता है। बहुत ही अच्छा प्लांट है। जिनको ज़्यादा समय नहीं मिलता प्लांट्स की केयर करने के लिए तो ये सिंगोनियम का प्लांट घर में ज़रूर रखिए। बहुत ही लो मेंटेनेंस है, बहुत ही ईजिली डेवलप हो जाता है। ये इसे पानी में भी ग्रो कर सकते हैं। कोई भी एक छोटी सी टहनी ले लीजिए और उसे पानी में डाल दीजिए, पानी में भी बहुत ही अच्छा ग्रो करता है। और अगर उसकी रूट बहुत ज़्यादा हो गए हैं पानी में तो उस रूट को कट कर दीजिए या फिर उसे ट्रांसफ़र कर दीजिए सॉइल में, जैसा आप चाहें वैसा इसे रख सकते हैं। अब इस प्लांट में प्रॉब्लम, एक ही प्रॉब्लम आते हैं, जो वाइट कलर के मिली बग्स इस तरह के कीड़े लग जाते हैं। तो आप इसे क्या कीजिए कि सिर्फ हफ्ते में या जब भी आप महीने में दो बार एटलीस्ट तो कर ही दीजिए, कोई भी स्प्रे, इस पर सोप स्प्रे या नीम ऑयल का स्प्रे ज़रूर आप छिड़कते रहिए, क्योंकि ये अगर ज़्यादा हो जाएंगे तो आपके प्लांट को डैमेज कर सकते हैं। तो इसका भी मैंने बना बताया है पेस्टिसाइड कैसे बनता है, लिंक में मैं दे दूँगी, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो महीने में या पंद्रह दिन पे आप किसी भी, अगर रहे कीड़े या ना रहे, आप स्प्रे ज़रूर कर दीजिए, कर दिया कीजिए। तो आप इस प्लांट को ज़रूर अपने घर में लगाइए, क्योंकि बहुत ही अच्छा प्लांट है, easy to care, low maintenance plant, और सबसे अच्छी बात है कि ये एयर प्यूरीफायर है। तो आपको घर में ये प्लांट लगाना ही चाहिए। इसके कई शेड्स आते हैं, कई वैरायटी आते हैं, आप कोई भी वैरायटी अपने पसंद से लगा सकते हैं। इसमें पिंक शेड भी आता है, वो मेरे पास फ़िलहाल नहीं है। पिंक शेड का भी रहता है या डार्क शेड। अगर आप इसे लाइट शेड करना चाहते हैं तो आप इसे इंडोर रख दीजिए, और डार्क शेड चाहते हैं तो आप आउटडोर रख दीजिए, आपकी चॉइस। तो इस प्लांट को ज़रूर लगाइए, अपने घरों को सजाइए Syngonium प्लांट से। बहुत ही आप एक छोटे से प्लांट से कई प्लांट से डेवलप आसानी से कर सकते हैं। इसे ना तो ज़्यादा खाद की ज़रूरत है, ना ज़्यादा केयर की ज़रूरत है। बहुत हार्डी प्लांट है, इजी टू ग्रो है। तो आप अपने घरों को सजाइए इस प्लांट से। और अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर और subscribe भी कर दीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए, जिससे कि आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक हैप्पी गार्डनिंग।